आज आपके साथ आलू वड़ी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो बहुत ज़्यादा सिंपल होगी, जो टिपिकल तरीका है इसे बनाने का उससे थोड़ी सी अलग बनाएंगे। और सबसे अच्छी बात ये होगी कि वो तरीका ज़्यादा मुश्किल है और ये बहुत ही आपको आसान लगेगा, सिंपल भी लगेगा। और एक चीज़, अगर आपके पास आलू वड़े के पत्ते जो अरबी के पत्ते होते हैं वो नहीं है तो आप इसे धनिया पत्ते के साथ बना सकते हैं, पालक के पत्तों के साथ बना सकते हैं या फिर कैबेज यानी कि बंद गोभी के साथ भी बना सकते हैं। यही रेसिपी बहुत सारी चीज़ों में काम आती है, तो आप इसे पूरा देखें और सीखें किस तरीके से आसानी से बनाया जाए।
हेलो एवरीवन, अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो आप लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।
मैं यहाँ पे चार या पांच छोटे वाले अरबी के पत्ते ले रही हूँ जो आलू वड़ी के पत्ते होते हैं। जैसे कि मैंने बताया, अगर आपके पास ये नहीं है तो आप पालक के पत्ते यूज कर सकते हैं, बंद गोभी यूज कर सकते हैं, किसी और सब्जी को इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरीके से ये वड़ी बना सकते हैं। अगर आप अरबी के पत्ते ले रहे हैं तो जो यहाँ पे स्टेम्स हैं मैं निकाल रही हूँ, वेन्स, ये आपको निकालनी बहुत ज़रूरी है क्योंकि इससे कभी-कभी गले में खुजली खराश होती है। तो अगर आप ये मोटा वाला पार्ट निकाल देंगे तो बिल्कुल आपको खराश नहीं होगी। इस तरीके से ये सारे आप स्टेम्स निकाल दीजिए और उसके बाद में जो बाकी चीज़ें हैं उसकी तैयारी कर लेते हैं। अब ये जो वड़ी बनानी है उसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे थोड़ा सा प्याज। प्याज ऑप्शनल है, मैंने भी सिर्फ नाम का थोड़ा सा डाला है, आप चाहें तो डालें या फिर रहने दें। चार या पांच हरी मिर्ची ले ली है, लहसुन डाल लिया है, वो मैंने अच्छी क्वांटिटी में डाला है क्योंकि उसका फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा लगता है। एक इंच टुकड़ा अदरक का है, लहसुन कुछ I think दस या बारह कलियां होंगी। थोड़ा सा धनिया डाला है, अगेन वो भी ऑप्शनल है, है तो डालें वरना रहने दें। अब इस अरबी के पत्ते को इस तरीके से आप कट कर लें, बारीक काट लें, बहुत ही आसान है। अगर आप पालक का पत्ता ले रहे हैं या फिर बंद गोभी ले रहे हैं, धनिया ले रहे हैं तो उसे भी धोकर साफ करके इसी तरीके से आपको काट लेना है। टेस्ट थोड़ा सा वेरी करेगा क्योंकि हर एक पत्ते का, हर एक सब्जी का अलग टेस्ट होता है, तो जो सब्जी आप डाल रहे हैं उस हिसाब से इन वड़ियों का टेस्ट आएगा। लेकिन ट्रस्ट मी, आप कोई भी चीज़ यूज़ करें स्वाद आपको पक्का लगने वाला है। और दूसरी बात, हरी सब्जियां हैं तो आपके सेहत के लिए भी अच्छा है। तो यहाँ पे मैंने सारी सब्जियां जो सॉरी पत्ते जो है उसे कट कर लिया है। अब जो मैंने मिक्सर में चीज़ें डाली थी, प्याज था, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च, वो सारी चीज़ों का जो पेस्ट है यहाँ पे मैंने डाल दिया है। अब डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक, थोड़ी सी हल्दी, आप आधा चम्मच डाल सकते हैं इसके अंदर। थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे, कोई भी मसाला आप यूज कर सकते हैं, और लाल मिर्च का पाउडर थोड़ा ही डाला है मैंने क्योंकि ग्रीन चिलीज डाली हैं तो बहुत ज़्यादा ना डालें। अब इसमें खटास बहुत ज़रूरी है, तभी इसका फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है। तो मैंने एक दो चम्मच पानी ले लिया है इमली का, इमली को भिगो लिया था और उसका पानी यूज़ कर लिया है। अगर आपके पास इमली नहीं है तो खटास के लिए आप इसमें नींबू भी निचोड़ सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे। ये पत्ते जो है अपना पानी छोड़ने लगते हैं, तो हमें ऊपर से बिल्कुल भी पानी यूज़ नहीं करना है। इसके अंदर ये अब हम डाल देंगे बेसन। अब बेसन कितना डालना है ये कोई फिक्स क्वांटिटी नहीं है, जब तक आपका ये पूरा बैटर जो है, जो मटेरियल है वो ड्राई नहीं हो जाए तब तक आपको बेसन और थोड़ा सा मैंने चावल का आटा डाला है वो डालते रहना है।
चावल का आटा डालने से टेस्ट बढ़ता है और क्रिस्पी ज़्यादा बनते हैं, तो आप ये भी ज़रूर डालें। अगर आपके पास नहीं है, सिर्फ बेसन है तो कोई बात नहीं, उससे भी ये रेसिपी बन सकती है। ये देखिए इस तरीके की कंसिस्टेंसी हो गई है जब मैंने इसे मिक्स कर लिया है। अच्छा है, ड्राई है, एकदम ड्राई ही होना चाहिए। अगर नहीं है तो और थोड़ा सा आटा डाल लें, यानी कि बेसन या फिर चावल का आटा। और फिर उसके बाद में हम इसे ऐसे रोल की तरह बनाएंगे, यानी कि एक लंबा सिलेंड्रिकल शेप आपको इसका क्रिएट करना है। और उसके बाद में हम इस, इसे स्टीम दिलवाएंगे। स्टीम के लिए कोई भी छलनी इस तरीके की छेद वाली आप यूज कर सकते हैं। उस पर ग्रीसिंग के लिए थोड़ा सा ऑयल लगाया, वरना ये रोल जो है उसके ऊपर चिपक जाएगा। तेल लगाने के बाद हमें इसे 15-20 मिनट के लिए स्टीम करना होता है। ये जो टाइम है स्टीमिंग का ये वेरी कर सकता है, कम ज्यादा लग सकता है। आई थिंक 20 मिनट परफेक्ट रहेंगे। तो आप कोई भी इस तरीके का पतीला ले लें, उसमें पानी डाल दें। और मैंने थोड़ी सी इमली डाली है इसके अंदर, क्योंकि जो एल्यूमिनियम के पतीले होते हैं वो बहुत जल्दी काले हो जाते हैं जब उसके अंदर हम पानी गर्म करते हैं। लेकिन अगर आप नींबू का टुकड़ा या फिर इमली का टुकड़ा डाल देंगे तो आपका जो बर्तन है बिल्कुल काला नहीं होगा। अब इसके ऊपर रख दी है छलनी। देखिए परफेक्टली फिट हो गई है। ऐसा ही कोई बर्तन लें जो परफेक्ट फिट हो जाए। और उसके बाद में ढक्कन लगा के इसे कम से कम 15-20 मिनट के लिए हमें मीडियम से हाई फ्लेम पे स्टीम करते रहना है, तब तक ये कड़क हो जाएगा। ये देखिए परफेक्टली स्टीम हो चुका है। स्टीम करने के बाद आप चाहें तो इसे ठंडा करने के बाद फ्रिज में रख सकते हैं और इसे एक हफ्ता यूज कर सकते हैं। बाद में भी अगर आपको फ्राई करना है, तुरंत नहीं करना है, बाद में खाने हैं, तो आप इसे आराम से रख सकते हैं। बस आपको कोई टूथपिक या छुरी इसके अंदर डालकर देखनी है, अगर ये क्लीन बाहर निकलती है मतलब अच्छे से स्टीम हो चुका है। मैं अब इसे कट करूंगी और तुरंत ही फ्राई कर लूंगी, मतलब ये ठंडा हो चुका है। आप चाहें तो डीप फ्रीज कर लें या फ्रिज में रख दें और बाद में भी इसे कट करके फ्राई कर सकते हैं। अब इसे फ्राई करने के दो तरीके हैं। आप चाहें तो डीप फ्राई कर सकते हैं जैसे मैंने किया, यानी कि खुला तेल ले लें और उसमें फ्राई कर लें, या फिर शैलो फ्राई, यानी कि तवे के ऊपर थोड़ा, अ, कम तेल डालकर फिर आप इसे शैलो फ्राई कर सकते हैं अल्टी पल्टी करके। जो तरीका आपको ज्यादा पसंद है वो यूज करें। गर्म करने के लिए एकदम गर्मा गर्म तेल होना चाहिए, तभी आप इसमें फ्राई करें और क्रिस्पी गोल्डन शक्ल आने तक आप इसे बाहर ना निकालें। जितना ज्यादा फ्राई करेंगे उतने ज्यादा क्रिस्पी लगेंगे, टेस्टी लगेंगे। बट कुछ लोगों को सॉफ्ट भजिए पसंद होते हैं, जैसे कि मेरी बेटी, उसे ज्यादा क्रिस्पी नहीं पसंद, तो ऐसे लोगों के लिए आप इसे थोड़ा सा कम फ्राई कर सकते हैं। तो जैसे आप चाहें वैसे करें, डीप फ्राई, शैलो फ्राई, कड़क, नरम, जो आपको पसंद है वैसे आप इसे फ्राई करें और गर्मा गर्म इसे एंजॉय करें, केचप के साथ, किसी चटनी के साथ या फिर चाय के साथ। तो यही थी सिंपल सी recipe, 3 in 1, 4 in 1, 5 in 1 recipe, जैसे चाहें आप इसे बनाएं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि फ्यूचर में वीडियो मिस ना करें।